और आज की दिन के लिए मैं बहुत एक्साइटेट था और चलो चलते हैं गोगा करनिवाल और चल के पूरा जर्नी का मजा लेते हैं वेल्कम टू मस लाइफ अमित कुमानिवाल देखने के लिए तो अभी मिडल अप द हाइवे हैं हमारे सर ने बताया के हम लोग जा रहे हैं करनिवाल देखने और स्टार्ट होने का टाइमिंग था आफ्टर नोन और अभी टाइम है रहे हैं 2.30 और जिस रोड से जा रहे हैं तो देख लोग कोकोनेट ट्री और यह रोड है और मुझे लगता है कि 10 मिनिट में लोग प chiri सो यार दो अबर देखने के हूं यह कोकोनेट ट्री यार गाड़ी चलाने की मजा फिस का करने वाल जो पंजी का मैं जो सरकल है वहाल से स्टार्ट हो तो देख लो जो आगे चलते हैं हो आगे चलकर देखते हैं कया है कैसा दिख रहा जो चापी जो लगा वगा हुआ ह जब जाते हो आप कफीनों के तरफ मांडवी रिभर साइड में बना हुआ है स्टेज जहां पर लोग देखकर उसे नंबर दिया जाया गया कौन सा बेज था 2020 हुआ है talking हुआ है झाल झाल करनिवाल कर लेना कि करनिवाल कब है और आकर आप बजी मा कर इसका वजा लेना यार आपको अच्छा लएगा कॉमेंट बॉक्स पे जरू जाके मुझे बताना कि आपको कैसा लगा और सी चीज को दिखाये जाता है जो गोवा बेस है मतर भी पुरे लंबे बने हुए है तो रही बहुत सारे संख्या में लोग अभी आपको बहुत कम लोग दिख रहे हैं मगर जैसे 3.40 होंगे 3.45 चलने का टाइमिंग है या से उसके बाद आपको दिखेंगे तो आगे में और स्टेज बने हुए हैं जहां पर लोग बैट कर देख रहे हैं और बता रहे हैं कौन सा बेस चाकी था किसका था कहा था बहुत सारे लोग पंचायत बेस से बना हुआ है तो लोग जा रहे हैं मजे कर दो आगे चलते हैं लाइक जरूब कर देना अगर अभी तक अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी कर देना ताकि नेस वीडियो आपको मिल जाएगा गोवा में क्या चल रहा है गोवा की इंफोर्मेसा सब चीज मैं आपको अपन पर गोवा में क्या हो रहा है कैसा चल रहा है अगर कुछ और भी जानना है तो मुझे इंस्ता पर मैसेज कर सकते हो गोवा के बारे में और मैं आपको वहां पर एक अच्छा सजेशन दे दूँगा कि मुझे उस पर वीडियो बनाना चाहिए तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा